अगर मैं आपसे कहूं कि आप एक ऐसी meditation की कला सीख सकते हैं, जिसकी मदद से आप अपने जिंदगी के कोई भी गोल अचीव कर सकते हैं, फिर चाहे वो health से related goal हो, या wealth से related goal हो, या relationship से related goal हो, या फिर पढ़ाई या studies से related goal हो, आप किसी भी गोल को इस meditation की कला से सीख सकते हैं, दिखिए अगर आपको किसी goal को अचीव करना है, तो उस goal को अचीव करने में दो तरीके के work की ज़रूत होती है, एक होता है smart work और एक होता है hard work, ये दोनों ही work आपको करने होंगे उस goal को अचीव करने के लिए, अब hard work का role जो है वो सिर्फ एक परसेंट होता है उस goal को अचीव करने में, और smart work का role जो है वो 99% होता है उस goal को अचीव करने में, smart work is nothing but the opportunity, किस opportunity पर आप काम कर रहे हैं, मैं आपको एक example के द्वारा बताता हूँ, मानने जीए कि कोई action movie है, उस action movie में, जो भी action हम देख रहे हैं, वहाँ पर एक stuntman भी काम करता है और main hero भी काम करता है, अब stuntman ने हो सकता है उतनी ही hard work की है, या फिर hero से, जो main hero में दिखाई दे रहा है, उससे ज्यादा hard work की है, चलिए मान लेजिए, दोनोंने almost equivalent ही hard work किया है, लेकिन फिर भी, जो main hero होता है, उसकी income stuntman से कई गुना ज़्यादा होती है, इतनी ज़्यादा होती है कि हम कई बार तो imagine भी नहीं कर सकते हैं, दोनों का तालमेल ही नहीं होता है, main hero की income stuntman से बहुत ज़्यादा होती है, जबकि उस पूरी picture में hard work दोनों का बराबर होता है, ऐसा क्यों होता है, दरसल opportunities plays 99% role, opportunity main hero की बड़ी है, इसलिए उसकी income जो है, वो stuntman से बहुत ज़्यादा होती है, देखिए hard work वो हमारे हाथ में होता है, लेकिन opportunity मिलना ये हमारे हाथ में नहीं है, दरसल opportunity मिलना ये होता है spiritual energy के हाथ में, हमारी जो spiritual energy होती है, वो spiritual energy हमारे लिए opportunity create करने का काम करती है, अब आप बोलेंगे कि spiritual energy क्या है, ये क्या बात कर रहे हैं, तो देखिए spiritual energy is nothing but हमारा जो aura है, उस aura में हमारे जो positive emotions होते हैं, जो हमने ही create किये हैं, हमारे ओरा में, हमारे द्वारा create किये गए positive emotions, हमारी spiritual energy होती है, अब देखिए मैं आपको एक ऐसा meditation सिखाऊंगा, जिस meditation की मदद से, आप positive emotions अपने ओरा में create करके, अपनी spiritual energy जनरेट कर सकते हैं, और इस spiritual energy की मदद से, आप अपने goals को, आप अपने goals को achieve कर सकते हैं, हमने 3 घंटे का एक workshop रखा है, इस workshop को आप physically भी attain कर सकते हैं, आप चाहे तो online भी attain कर सकते हैं, अगर आप दूर हैं और physically नहीं आ सकते हैं, तो आप physically भी attain कर सकते हैं, आप online भी attain कर सकते हैं, और ये workshop ये जो meditation workshop जिसके द्वारा आप इस कला को सीख सकते हैं इस meditation को सीख सकते हैं अपने goal achievement को, goals को achieve करने के लिए ये absolutely free of cost आप इसे online भी attain कर सकते हैं आप इसे physically भी attain कर सकते हैं और देखिए ये जो तीन घंटे का workshop है इसका purpose आपको किसी paid workshop तक लेके जाना नहीं है आप ये तीन घंटे का workshop करेंगे उसके बाद में हम आपको एक week की hand handling भी देंगे और एक week की hand handling के बाद हम आपको हमारे ध्यान योग World Seva Trust की lifetime free of cost membership भी देंगे अब देखिए मैं बार बार ये कह रहा हूँ कि ये free of cost है इसका मतलब ये नहीं है कि आप इसकी value को कम कर दें ये जो workshop है जिसके बारे में मैं बोल रहा हूँ इसे कोई भी व्यक्ति कोई भी student जो 16 साल से उमर का ज्यादा है वो इसे अटेंड कर सकता है कोई भी housewife इसे अटेंड कर सकती है कोई भी employee से अटेंड कर सकता है कोई भी businessman इसे अटेंड कर सकता है और कोई भी retired व्यक्ति इस workshop को अटेंड कर सकता है अगर आप इस अधभुत meditation program को सीखना चाहते हैं इस workshop को अटेंड करना चाहते हैं जिसकी मदद से आप अपने किसी भी goal को अचीव कर सकते हैं तो इसी वक्त इस वीडियो के नीचे आपको कोई बटन दिखाई दे रहा होगा या इस वीडियो के description में जो link है उसके द्वारा आप इस workshop को register करें बहुत बहुत धन्यवाद, thank you very much